सब्सक्राइब कीजिए ma classes channel को और बेल आइकॉन दबाइए लेटेस्ट अपडेट के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल ma classes. मैं हूं सुनील कुमार। इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, प्रोबेबिलिटी थ्योरी का ये 13th video है। इसके पहले मैं 12 वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। मैं आज इस वीडियो में बात करूंगा Probability mass function के बारे में, इसका डेफिनेशन बताऊंगा विथ एग्जाम्पल और इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन भी मैं बताऊंगा। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिए और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज इस वीडियो को। फ्रेंड्स, सबसे पहले Probability mass function का हम लोग डेफिनेशन देखते हैं कि क्या डेफिनेशन है। आप इसका नेम में देख रहे हैं कि ये है एक फंक्शन। Probability mass function जो होता है वो एक फंक्शन होता है। तो कौन सा फंक्शन है जरा इसके बारे में समझिए। If x is a discrete random variable, यहाँ मैं Random Variable की बात कर रहा हूँ, discrete random variable. Random variable two types का होता है, Continuous random variable और Discrete random variable. तो Random Variable के बारे में मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, आप ऊपर आई बटन प्रेस करके उस वीडियो पर जा सकते हैं, तो वहाँ से आप Random Variable को समझ सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ले रहा हूँ x एक discrete random variable with distinct values x1, x2 dot dot xn dot dot. ये जो है Discrete random variable है। Discrete random variable का वैल्यू फाइनाइट भी होता है, इनफाइनाइट भी होता है। तो सपोज कर लेते हैं कि Discrete random variable का वैल्यू x1, x2 dot dot ये इन्फिनिटी तक भी हो सकता है या फाइनाइट भी हो सकता है। तो ये जो वैल्यू है वो Discrete random variable का वैल्यू है। Then the function px, अब एक फंक्शन डिफाइन करते हैं p of x। X जो है वो कोई भी नंबर हो सकता है, या तो ये Random Variable का जो वैल्यू है वो हो सकता है या फिर कोई दूसरा नंबर भी हो सकता है। तो px एक फंक्शन डिफाइन कर रहे हैं और कैसे डिफाइन कर रहे हैं कि p of x is equal to probability of x equal to xi। अगर सपोज कीजिए ये जो यहाँ पर हम लोग x use कर रहे हैं, अगर वो x xi के बराबर है, यानी कि जो Discrete random variable का वैल्यू है उसके बराबर अगर x का वैल्यू है, तो उस समय p of x का वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा, probability of x equal to xi। और इसको सिंबॉलिकली हम लोग डिनोट करते हैं p of i। ये एक नंबर रिप्रेजेंट करता है, ये एक प्रोबेबिलिटी बता रहा है कि xi X आई होने का, कैपिटल X जो Random Variable है उसका वैल्यू xi होने का ये प्रोबेबिलिटी बता रहा है, और प्रोबेबिलिटी एक नंबर होता है 0 से 1 तक, तो ये एक pi एक नंबर हो गया, इसी को हम लोग सिंबॉलिकली pi से डिनोट कर रहे हैं। तो इस फंक्शन का वैल्यू ये होगा, लेकिन ये तब होगा जब x equal to xi हो, और अगर x not equal to xi है तो उस समय p of x का वैल्यू 0 होगा। तो ये अगर फंक्शन इस तरीके से डिफाइन करते हैं तो इसी फंक्शन को हम लोग कहते हैं probability mass function, is called probability mass function of random variable x। यदि ये नहीं समझ में आया तो इसको एक एग्जाम्पल से देखिए, एग्जाम्पल से ये पूरा क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ। सपोज कीजिए किसी क्वाइन को, सॉरी 3 क्वाइन को हम लोग एक साथ टॉस करते हैं, 3 क्वाइन लेते हैं और उसको एक साथ टॉस करते हैं, तो क्या सैंपल स्पेस होगा? हो सकता है तीनों टेल हो, या हो सकता है कि पहला हेड दूसरा तीसरा टेल, या हो सकता है THT या TTH, या फिर HHT या फिर HTH या फिर THH या फिर तीनों हेड हो सकता है। तो सपोज कीजिए 3 कॉइन को एक साथ टॉस करते हैं तो ये सैंपल स्पेस हो गया, इसमें 8 एलिमेंट्स है, आप देख सकते हैं। अब x एक Random Variable ले रहे हैं, x क्या चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है? हम लोग मान लेते हैं x जो है नंबर ऑफ हेड्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। नंबर ऑफ हेड्स जो जब हम लोग 3 कॉइन को एक साथ टॉस करेंगे तो जितना हेड आएगा उसकी संख्या को हम लोग किससे डिनोट कर रहे हैं? x से। तो x का क्या क्या वैल्यू हो सकता है? तो x का वैल्यू हो सकता है 0। क्यों 0? मान लीजिए 3 कॉइन को टॉस किए और ये आ गया, ये आ गया, तो इसमें कितने हेड हैं? यहाँ पर तो तीनों टेल है, एक भी हेड नहीं है, तो हेड की संख्या जो है वो 0 हो गया और हेड की संख्या को ही x से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी x का वैल्यू 0। अगर ये एलिमेंट्री इवेंट आता है तो उसमें हेड की संख्या यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक हेड है बाकी दो टेल है, तो उस समय हेड की संख्या 1 हो जाएगा, तो यानी x का वैल्यू 1। इसमें भी आप देखिए कि एक ही हेड है, इसके लिए भी 1, इसके लिए भी 1, या हो सकता है दो हेड हो जाए, इसमें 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 दो हेड है तो x का वैल्यू 2 हो सकता है, या तीनों हेड हो सकता है, तो तीनों हेड अगर हो जाए तो x का वैल्यू 3 हो जाएगा। तो ये हो गया Discrete random variable, यही Random Variable है। Random Variable का value x equal to 0 1 2 3, यही चार वैल्यू है x Random Variable का। इसके अलावा और कोई दूसरा नंबर Random Variable का वैल्यू नहीं है, यही 4 नंबर जो है यही इसका वैल्यू है। अगर इसको हम लोग x1 से रिप्रेजेंट करें, इसको x2 से रिप्रेजेंट करें, इसको x3 से रिप्रेजेंट करें, इसको x4 से रिप्रेजेंट करें, ये जो चार वैल्यू है इसको x1, x2, x3, x4 से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अब देखिए ये P of x equal to 0, x equal to 0 हो, इसका प्रोबेबिलिटी क्या होगा? तो इसका प्रोबेबिलिटी क्या होगा, देखिए x equal to 0 मतलब नंबर ऑफ हेड्स 0 होगा। तो नंबर ऑफ हेड्स 0 कब होगा? जब वो ये एलिमेंट्री इवेंट आ जाए, तीनों टेल होगा तो हेड की संख्या 0 हो जाएगा। और इसका प्रोबेबिलिटी कितना होगा, फेवरेबल केसेज 1 हो गया और टोटल केसेज जो है सैंपल स्पेस में आप देख सकते हैं 8 एलिमेंट है। इसी तरीके से p x equal to आप 1 ले लीजिए, तो 1 लेते हैं तो x बता रहा है नंबर ऑफ हेड, यानी नंबर ऑफ हेड जो है वो 1 होना चाहिए। तो नंबर ऑफ हेड 1 कब आएगा? जब या ये आवे या ये आवे या ये, तीनों में से कोई भी एच टी टी या फिर टी एच टी या फिर टी टी एच, तो इस केस में हो जाएगा ये तीनों में से कोई भी अगर आता है तो नंबर ऑफ हेड्स 1 हो जाएगा, यानी x का वैल्यू 1 हो जाएगा, Random Variable का वैल्यू 1 हो जाएगा। तो इसका प्रोबेबिलिटी कितना हो गया, फेवरेबल केसेज 3 हो गया और टोटल केसेज 8 है, तो 3/8 इसका प्रोबेबिलिटी हो गया। इसी तरीके से आप निकाल सकते हैं x equal to 2, यानी कि 2 हेड होने का प्रोबेबिलिटी। तो 2 हेड के लिए भी फेवरेबल केसेज 3 है, ये देखिए तीनों में से किसी में भी 2 हेड है, तीनों में से कोई भी अगर ले लेते हैं तो उसमें तो 2 ही हेड है, तो 3 हो गया फेवरेबल केसेज और टोटल केसेज 8, यानी कि नंबर ऑफ हेड 2 आने का प्रोबेबिलिटी 3/8 और नंबर ऑफ हेड 3 आने का यानी कि Random Variable का वैल्यू 3 हो, इसका प्रोबेबिलिटी कितना हो गया, इसका प्रोबेबिलिटी इसके लिए फेवरेबल केसेज मात्र 1 है, ये T H H H अगर आता है तो 3 हेड होगा, तो फेवरेबल केसेज 1 और टोटल केसेज 8। तो ये प्रोबेबिलिटी हम लोग निकाल लिए प्रत्येक Random Variable के बराबर। 0 के लिए भी प्रोबेबिलिटी निकाल लिए, 1 के लिए भी, 2 के लिए भी और 3 के लिए भी। अब हम लोग एक P of x define करते हैं, फंक्शन डिफाइन करते हैं। तो कैसे फंक्शन डिफाइन करते हैं, P of, यहाँ पर स्मॉल p है और यहाँ पर हम लोग कैपिटल P लिख रहे हैं, ये बता रहा है प्रोबेबिलिटी और ये बता रहा है probability mass function. Small p जो है वो फंक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये बताता है probability. Probability of x equal to x I, लेकिन ये कब होगा, जब स्मॉल x जो है वो किसके बराबर होगा, xi के बराबर, और इसका प्रोबेबिलिटी 0 होगा। ये कब होगा, जब x is equal to not equal to x I. तो यहाँ पर तो xi का यही चार वैल्यू है, x1, x2, x3, x4 जो हम लोग माने हुए हैं। तो अगर ये सभी रखते हैं तो उस समय प्रोबेबिलिटी हो जाएगा इस तरीके से, यानी कैसे होगा जरा देखिए, यहाँ पर हम लोग लिख रहे हैं px equal to, सबसे पहले X equal to xi, मान लीजिए x equal to x1 है, x1 मतलब हो गया 0, तो उस समय इसका प्रोबेबिलिटी यानी कि p of x equal to 0 का प्रोबेबिलिटी, तो x equal to 0 का क्या प्रोबेबिलिटी है 1/8। ये कब हुआ, जब x का वैल्यू हम लोग यहाँ पर क्या पुट किए, x का वैल्यू 0 पुट किए हैं। और फिर p of x equal to दूसरा हम लोग Discrete random variable ले रहे हैं, दूसरा वैल्यू है 1, तो 1 का प्रोबेबिलिटी कितना हो गया 3/8। और ये x equal to ये कब हुआ, जब x का वैल्यू हम लोग 1 रखे, तो 1 रखने पर प्रोबेबिलिटी का वैल्यू आ रहा है, इस फंक्शन का वैल्यू आ रहा है 3/8। और फिर p x equal to 2 हम लोग ले लेते हैं, तो 2 पर क्या प्रोबेबिलिटी है, 2 पर प्रोबेबिलिटी है 3/8, यानी कि ये कब हुआ, जब x equal to 2। और p of x equal to 3, इस पर प्रोबेबिलिटी कितना है, तो ये देखिए 3 अगर लेते हैं तो प्रोबेबिलिटी 1/8 हुआ। और ये कब आ रहा है, जब x का वैल्यू हम लोग 3 लिए। और 0 हो जाएगा प्रोबेबिलिटी कब होगा, जब x का वैल्यू xi के बराबर नहीं हो। xi मतलब ये चार जो वैल्यू आया है यही आपका x1 है, ये x2 है, ये x3 है, ये x4 है। अगर ये चारों में से कोई भी अगर नहीं आता है तो उस समय इस फंक्शन का वैल्यू 0 होगा। तो एक फंक्शन डिफाइन कर रहे हैं, किसी भी रियल नंबर के x के लिए डिफाइंड हो सकता है, लेकिन अगर इस रियल नंबर का वैल्यू 0 रखते हैं, x equal to 0 रखते हैं, उस समय इस फंक्शन का वैल्यू 1/8 हो रहा है। अगर 1 रखते हैं x का वैल्यू तो उस समय इस फंक्शन का वैल्यू 3/8 आ रहा है। अगर x equal to 2 रखते हैं उस समय फंक्शन का वैल्यू 3/8, और x equal to 3 रखते हैं उस समय फंक्शन का वैल्यू 1/8, और अगर x not equal to xi मतलब इस चारों में से चारों के अलावा कोई दूसरा अगर वैल्यू ले लेते हैं उस समय इस फंक्शन का वैल्यू 0 आ जाएगा। जैसे आप सपोज कीजिए हम लोग निकालना चाहें p 1.5, तो 1.5 ये चारों में से कोई भी नहीं है, तो अगर हम लोग जो Random Variable का वैल्यू है उसके अलावा कोई दूसरा वैल्यू रखेंगे तो उस समय इसका इस फंक्शन का वैल्यू क्या हो जाएगा, 0। और अगर इसमें से कोई भी रखते हैं तो यहाँ पर डिफाइंड किया हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है। मान लीजिए हम लोग x equal to 5 रखते हैं तो 5 तो Random Variable का वैल्यू नहीं है, तो 5 अगर Random Variable का वैल्यू नहीं है तो उस समय इस फंक्शन का वैल्यू 0 हो जाएगा। तो Random Variable का वैल्यू के लिए अलग अलग यहाँ पर डिफाइन किया हुआ है, और अगर यहाँ पर x के जगह Random Variable का वैल्यू नहीं रखते हैं, कोई दूसरा नंबर रखते हैं, उस समय इस फंक्शन का वैल्यू 0 होगा। तो इस तरीके से जो फंक्शन डिफाइंड किए हैं इसी को कहते हैं Probability mass function. तो फ्रेंड्स ये जरा ध्यान दीजिएगा, ये एक्चुअली रिप्रेजेंट क्या करता है, या तो जीरो रिप्रेजेंट कर रहा है या किसी घटना का प्रोबेबिलिटी ही रिप्रेजेंट कर रहा है।
ये Random variable 0 का, 1 का, 2 का, 3 का रिप्रेजेंट कर रहा है, और अगर Random variable का वैल्यू नहीं रहेगा तो उस समय फंक्शन का वैल्यू कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा। तो या तो 0 रिप्रेजेंट कर रहा है या प्रोबेबिलिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो जब भी इसका वैल्यू होगा तो 0 से 1 तक ही हो सकता है, क्योंकि प्रोबेबिलिटी जो है वो 0 और 1 के बीच में होता है किसी भी इवेंट का। तो इसीलिए ये जो है वैल्यू इसका हमेशा 0 से 1 होगा, यानी कि इसका रेंज हो जाएगा, इस फंक्शन का रेंज जो है वो 0 to 1 interval होगा। तो जरा फिर से आप डेफिनेशन देखिए। डेफिनेशन क्या मैं लिखा हूँ कि x जो है वो एक Discrete random variable है with distinct values x1 x2 dot dot xn। जैसे आप यहाँ पर देख रहे थे कि जो Random variable है उसका वैल्यू 0 1 2 3 है, तो यहाँ पर जो Random variable होगा डिस्क्रीट है तो इसका इंडिविजुअल वैल्यू होगा x1 x2 dot dot xn। तो then the function, एक फंक्शन डिफाइन कर रहे हैं p of x, small p of x है, और कैसे डिफाइन कर रहे हैं, p of x का वैल्यू हो जाएगा probability of x equal to xi। अगर Random variable का कोई वैल्यू ले लेते हैं, यहाँ पर x के जगह xi ले लेते हैं, तो उस समय प्रोबेबिलिटी बताएगा उसका, और इसको हम लोग pi से डिनोट कर रहे हैं, इसको pi से। अगर x1 का प्रोबेबिलिटी निकालेंगे तो p1 से, x2 का प्रोबेबिलिटी निकालेंगे तो p2 से, x3 का प्रोबेबिलिटी निकालेंगे तो p3 से, इस तरीके से डिनोट कर रहे हैं। तो जब ये Random variable का वैल्यू रखेंगे तो उस समय फंक्शन का वैल्यू इस प्रोबेबिलिटी के बराबर होगा, और अगर ये x जो है वो Random variable का वैल्यू नहीं है तो उस समय प्रोबेबिलिटी 0 हो जाएगा। अगर इस तरीके से फंक्शन डिफाइन करते हैं तो इसी को कहते हैं probability mass function of random variable x। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम लोग इसको कैसे डिनोट कर सकते हैं। इस नंबर को हम लोग लिख सकते हैं स्मॉल p1, इस नंबर को हम लोग स्मॉल p2, इस नंबर को स्मॉल p3, इस नंबर को हम लोग लिख सकते हैं स्मॉल p4 लिख सकते हैं। तो ये जो वैल्यू है वो x1 के लिए है तो इसको p1, x2 के लिए है तो p2, x3 के लिए है तो p3, x4 के लिए है तो ये p4 हो गया। तो p1, p2, p3 एक नंबर हो गया, और ये जो नंबर है वो प्रोबेबिलिटी रिप्रेजेंट करता है। p1 जो है वो x1 का प्रोबेबिलिटी, p2 जो है वो x2 का प्रोबेबिलिटी, इसी तरीके से आगे। तो अब जरा ध्यान दीजिए आगे कि the set xi pi, क्या कर रहे हैं हम लोग, xi जो है वो Random variable का वैल्यू है और pi उसके करस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये सेट बना लेते हैं, i equal to 1 2 dot dot n, कुछ भी हो सकता है। यानी कि क्या बना रहे हैं हम लोग, ध्यान दीजिएगा, ये ऑर्डर्ड पेयर बनाएंगे हम लोग। तो जरा समझिए यहाँ पर क्या बना रहे हैं, x1 p1, अगर i के जगह 1 ले लेते हैं तो x1 p1, x2 p2। करना क्या है कि Random variable का वैल्यू लिखना है और उसके करस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी को लिखना है, ये ऑर्डर्ड पेयर बना देना है। तो ये जो ऑर्डर्ड पेयर जितना भी हो बनेगा उस सारे के सेट को हम लोग कहते हैं probability distribution of the random variable x। ये प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है। जैसे मैं अभी जो एग्जांपल की बात किया हूँ, जरा इसके बारे में समझिए। यहाँ पर क्या आ रहा है। यदि हम लोग यहाँ पर एक टेबल बना लें जिसमें ये बता रहा है रैंडम वेरिएबल का वैल्यू और ये बता रहा है उसका प्रोबेबिलिटी, तो xi equal to अगर 0 रखते हैं तो उस समय प्रोबेबिलिटी है 1/8। अगर हम लोग 1 रखते हैं xi का वैल्यू यानी रैंडम वेरिएबल का वैल्यू, तो उस समय प्रोबेबिलिटी है 3/8। और फिर अगर हम लोग 2 रखते हैं तो ये भी प्रोबेबिलिटी है 3/8। और अगर xi का वैल्यू हम लोग 3 रखते हैं उस समय प्रोबेबिलिटी आया है 1/8। तो ये जो टेबल है यही कहलाता है प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। इसको एक ऑर्डर्ड पेयर में भी लिख सकते हैं, जो अभी यहाँ पर मैं बताया था कि x का वैल्यू लिखिए और उसका करस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी को लिखिए। फिर x का वैल्यू 1 है, इसका करस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी 3/8, x का वैल्यू 2 है और इसका करस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी 3/8, फिर x का वैल्यू 3 है और इसका करस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी 1/8। इसका एक हम लोग सेट बना देते हैं, तो इसी सेट को हम लोग कहते हैं probability distribution of the random variable x। तो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है कि रैंडम वेरिएबल का वैल्यू लिखना है और उसके करस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी को लिखना है। तो इस तरीके से सेट में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं या फिर इस तरीके से टेबल में भी आप लिख सकते हैं। तो ये दोनों तरीका होता है एक्सप्रेस करने का प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का। अब आगे जरा ध्यान दीजिए कि the number p of x i, p of x i जो है वो एक नंबर बताता है, प्रोबेबिलिटी बताता है, तो must satisfy the following conditions. ये कुछ कंडीशंस को सेटिस्फाई करता है। क्या कंडीशन है कि p of x I always greater than equal to 0 for all I। P of x I क्या बता रहा है? प्रोबेबिलिटी बता रहा है, तो प्रोबेबिलिटी हमेशा 0 या 0 से बड़ा होता है, तो इसीलिए p of x I is equal to greater than equal to 0। और दूसरा है कि sigma of p x i, सभी पी एक्स आई का सम। जैसे यहाँ पर आप देखिए पी एक्स आई का कौन कौन सा वैल्यू है, ये चार वैल्यू है। आप चारों को ऐड कीजिएगा 1/8, 3/8, 3/8 और 1/8, तो आप देख सकते हैं ये 1 आएगा। तो जब भी ये सिग्मा लगा देते हैं पी ऑफ एक्स आई में, सभी पी एक्स आई को अगर ऐड कर देंगे तो उस समय वैल्यू हो जाएगा 1। अब x का जो रैंडम वेरिएबल है x, उसका जो वैल्यू होता है, the set of values which x takes is called the spectrum of the random variable. जैसे यहाँ पर x का कौन कौन सा वैल्यू आया है, x का वैल्यू 0, 1, 2, 3, 4, तो ये चारों वैल्यू को हम लोग क्या कहेंगे, spectrum of the random variable. तो चलिए ये हो गया Probability mass function का डेफिनेशन विथ एग्जाम्पल। अब हम लोग कुछ क्वेश्चन को देखते हैं। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को देखिए कि ये random variable x has the following probability function. एक रैंडम वेरिएबल x जो है वो एक प्रोबेबिलिटी फंक्शन उसका दिया हुआ है यहाँ पर। तो सबसे पहले तो रैंडम वेरिएबल x का क्या क्या वैल्यू है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ये रैंडम वेरिएबल का वैल्यू हो गया, Discrete random variable हो गया। और उसका प्रोबेबिलिटी यहाँ पर दिया हुआ है, प्रोबेबिलिटी फंक्शन हो गया p of x, ये बता रहा है प्रोबेबिलिटी फंक्शन कि अगर x का वैल्यू 0 रखेंगे उस समय इस प्रोबेबिलिटी फंक्शन का वैल्यू 0 होगा, 1 रखने पर k होगा, 2 रखने पर 2k होगा, इसी तरीके से दिया हुआ है। तो 0 1 2 3 4 5 6 7 का तो यहाँ पर फंक्शन का वैल्यू मिल रहा है, लेकिन अगर इसके अलावा कोई दूसरा नंबर हो तो क्या होगा इस फंक्शन का वैल्यू। तो डेफिनेशन में यही था कि अगर Random Variable का जो वैल्यू है उस समय ये तो प्रोबेबिलिटी बताता है, और अगर Random Variable का वैल्यू x नहीं है, अगर x कोई दूसरा नंबर है तो उस समय इसका वैल्यू, इस फंक्शन का वैल्यू क्या होता है, 0 होता है। तो p of x equal to 0 हो जाएगा। इस x के अलावा, मतलब ये 0 से 7 के बीच में जो नंबर है उसको छोड़ करके कोई भी दूसरा नंबर अगर रख लेते हैं तो उस समय 0 हो जाएगा। 0 1 2 3 4 5 6 7 को छोड़ करके कोई भी नंबर रखते हैं तो उस समय इस px का वैल्यू 0 होगा। अगर ये सब रखते हैं नंबर तो उस समय px का वैल्यू यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये हो गया प्रोबेबिलिटी फंक्शन दिया हुआ है यहाँ। अब निकालना क्या है कि find k, evaluate px less than 6, px greater than equal to 6 and p of 0 less than x less than 5। ये इतना चीज़ निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग k निकालते हैं। कैसे निकालते हैं जरा देखिए, मैं अभी बता चुका हूँ कि इस प्रोबेबिलिटी फंक्शन का जो सम होता है pxi, जहाँ i equal to 1 2 जो भी हो, तो यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 वैल्यूज़ है। तो i equal to 1 to 8 अगर कर दे तो इसका सम होगा 1। अब ये बता रहा है p of x1 plus p of x2 plus p of x3, सभी x जो Random Variable है उसका प्रोबेबिलिटी बता रहा है, तो सभी को ऐड कर दीजिए, 0 plus k plus 2k plus 2k plus 3k, सभी के प्रोबेबिलिटी का sum 2k square plus 7k square plus k is equal to 1 हो जाएगा। आप इसको ऐड कीजिए, देखिए k square को ऐड करते हैं 7 प्लस 2 9 प्लस 1 10 k square, और फिर k का 3 प्लस 2 5 प्लस 2 7 प्लस 1 8 और 1 यहाँ 9, 9k, और 1 को इधर ले आते हैं -1 इक्वल टू 0। अब इसको आप फैक्टराइज कर दीजिएगा, तो फैक्टर करने पर आएगा 10k minus 1 into k plus 1, आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ से k का वैल्यू आ रहा है 1/10 और k का वैल्यू दूसरा वैल्यू -1, तो -1 नहीं पॉसिबल होगा। क्यों नहीं पॉसिबल होगा? -1 अगर यहाँ पर रख देते हैं तो इसका मतलब 1 Random Variable का प्रोबेबिलिटी -1 हो जाएगा, तो -1 कभी भी प्रोबेबिलिटी नहीं होता है। तो इसीलिए since k is not negative, तो देयरफॉर k का जो वैल्यू आएगा 1/10 आएगा। तो एक आंसर तो ये हो गया जो k का वैल्यू निकालना था। अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखिए कि p x less than 6 का वैल्यू क्या होगा। ये probability of x less than 6, तो x less than 6 में कौन कौन सा वैल्यू आएगा, 6 से छोटा कौन कौन सा x का वैल्यू है, Random Variable का वैल्यू है, तो सभी को लिख जाना है यहाँ पर। P of x equal to 0 भी आएगा, 1 भी आएगा, p x equal to 1, p x equal to 2 भी आएगा, और डॉट डॉट ये मैं कर दे रहा हूँ कहाँ तक, p x equal to 5 तक, 6 से छोटा रखना है तो p x equal to 5 तक। तो सब आप देखिए p x equal to 0 का क्या प्रोबेबिलिटी है, x equal to 0 का प्रोबेबिलिटी है 0 और x equal to 1 का प्रोबेबिलिटी है k, फिर x equal to 2 का प्रोबेबिलिटी 2k, फिर इसी तरीके से इसका भी 2k है, यहाँ पर भी 4 का 3k है और 5 तक लिखना है, 5 का है k square. सभी को ऐड कर दे रहे हैं तो यहाँ पर 3 + 2 5 + 2 7 + 1 8k plus k square हो गया, और k का वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं 1/10 है, तो 8 into 1/10 plus k square करेंगे तो 1/100, तो ये आप ऐड कर दीजिए तो 81/100 आ रहा है, तो एक आंसर ये हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं, p x greater than equal to 6 का निकालना है। आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, p x greater than equal to 6 है, तो इसका प्रोबेबिलिटी कैसे निकालेंगे, जरा समझिए इसको। यहाँ पर हम लोग जानते हैं कि sigma p of x equal to x I, सभी का सम कितना होता है 1, तो जितना भी है, यानी कि यहाँ पर हम लोग x equal to 0, फिर x equal to 1, x equal to 2 dot dot, ये x equal to 5, x equal to 6, x equal to 7 तक है, तो सभी का प्रोबेबिलिटी का सम कितना होगा, ये हो जाएगा 1 होगा सभी का प्रोबेबिलिटी का सम। और यहाँ से यहाँ तक को हम लोग क्या लिख सकते हैं, p x less than 6 लिख सकते हैं, p x less than 6, 5 तक, 6 से छोटा। और इस दोनों को क्या लिख सकते हैं हम, p x greater than equal to 6 लिख सकते हैं, 6 या उससे बड़ा है, तो इसका सम 1 हो गया। आप इसको उधर ले जाइए तो p x greater than equal to 6 का वैल्यू क्या हो गया, 1 minus p x less than 6। तो हम लोग अब ये निकालने के लिए फॉर्मूला यूज कर सकते हैं कि 1 minus p of x less than 6। अब देखिए क्या करते हैं हम लोग, p x less than equal to 6 का वैल्यू हम लोग निकाल कर रखे हुए हैं, तो इसका वैल्यू कितना है यहाँ पर देखिए, p x less than equal to 6 का वैल्यू 81/100 है। आप ये सब्ट्रैक्ट कीजिएगा तो 19/100 हो गया, तो ये आंसर हो गया इसका। और एक लास्ट हम लोग को क्या निकालना है, लास्ट निकालना है p of 0 less than x Than 5 का। तो इसमें कौन कौन सा Random Variable का वैल्यू आएगा 0 से 5 के बीच में, तो p x equal to 1, p x equal to 2, p x equal to 3 और p x equal to 4 यहाँ तक आएगा। तो आप सभी का वैल्यू पुट करके उसको ऐड कर लीजिएगा तो ये निकल जाएगा। तो ये कुछ क्वेश्चन हो गया Probability mass function का। तो फ्रेंड्स ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर कोई चीज़ समझने में दिक्कत हुई हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं उसको कोशिश करूंगा उसको एक्सप्लेन करने का। और मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा Probability density function, वो Continuous random variable के बारे में होता है। ये Discrete random variable में Probability mass function होता है और Continuous random variable में Probability density function होता है, तो मैं उसके बारे में बताऊंगा। तो अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.